हम सब उस ऐसे कालखंड में हैं मैं कहूंगा हम लोग एक भाग्यवान लोग हैं ऐसी भाग्यवान समय में हमें कुछ दाईत्म निभाने का आउसर आया है और हमारा सबसे वड़ा भाग्य है कि आज इंजियन एस्परेशन्स उस उंचाई पर हैं जो शायद पिछले हजार साल में नहीं रहे होंगे गुलामी के जंजिरों ने उसके एस्पिरेशन्स को दबोच के रखा था उसकी भावनाओं को तहस्त नहस्त कर दिया था आ जहां भारत में अपने सपने संजो रहा था चुनोतियों से जूज रहा था लेकिन मिलकर गया जहां पहुचे हैं अब बहां रुकना नहीं चाहता है वह एस्परेशनल सुसाइटी के साथ नए लक्ष घणना चाहता है जब एस्परेशन सुसाइटी के सपने संजोते हो संकल्प लेकर के निकल पड़ी हो तब पुराने कानूनों से मुक्ति पाकर नए कानूनों का निर्मान करके उजवल भविश्य के लिए एक मार्ग प्रसस्त करने का दाईत्वां हम सभी सांसदों का सभी शेस होता है संसद में बढ़ने वाला हर कानून संसद में होने वाली हर चर्चा संसद से जाने वाला हर संकेत इंडियन एस्पिरेशन को बढ़ावा देने के लिए होना चाहिए यह हम सब की भावना भी है करतब्य भी है और एक एक देश्वासी की हमसे अपेच्छा भी है हम जो भी रिफॉर्म करें उसके मून में इंडियन एस्पिरेशन सबसे सरवोच्पत पर होना चाहिए प्रात्फिक्ता पर होना चाहिए लेकिन मैं बहुत सोच समझ करके कहना चाहता हूँ क्या कभी छोटे के नवास पर कोई बड़ा चित्र बना सकता है क्या जैसे छोटे के नवास पर बड़ा चित्र नहीं बन सकता वैसे हम भी अगर हमारे सोचने के कहनवास को बड़ा नहीं कर सकते तो भव्य भारत का चित्र भी हम नहीं अंकित कर सकते कि 75 साल का हमारे पास अनुभव है हमारे पूर्वजों ने जो कुछ भी रास्ते बनाएं उससे हमने सीखा है हमारे पास एक बहुत बड़ी विरासत है इस विरासत के साथ अगर हमारे सपने हमारे संकल पर जुड़ जाए हमारा सोचने का दाइरा बदल जाए हमारा कैनवास बड़ा हो जाए तो हम भी उस भव्य भारत के मारे चित्र को अंकित कर सकते हैं उसका यह सकते हैं उसमें रंग भरने का काम हम भी कर सकते हैं और आनेवाली पीड़ी को वह भव्य दिव्य माँ भारतिक है हम उनको सुप्रत कर सकते हैं दोस्तों है कि हम वृत काल के 25 वर्सों में भारत को अब बड़े कैनवास पर काम करना ही होगा अब हमारे लिए छोटी छोटी चीजों में उलजना वो वक्त चला गया है हमें आत्मंदिर भर भारत बनाने के लक्ष को सबसे पहले परिपूर्ण करना चाहिए और हम से शुरुवात होती है हर नागरिक से शुरुवात होती है और आज दुनिया में भी एक समय ऐसा था कि लोग मुझे कहते थे हमारे बड़े-बड़े बुद्दी जीवी और अर्थसात्री लिखते थे कि मोदी आत्मंदिर भर की बात करता है तो अर्मटिलेटरिजम क के सामने चुनोती तो बन नहीं जाएगा ग्लोबल एकोनोमी के जमाने में ठीक तो नहीं होगा लेकिन पांच साल के भीतर भीतर देखा दुनिया भारत के आत्मंदिर भर मोडेल की चर्चा करने लग गई और कौन हिंदुस्तानी नहीं चाहेगा कि डिफेंस सेक्टर में आ आत्मंदिर भर हो एडिबल ओई कि आज इस देश को आत्मंदिर भर नहीं होना चाहिए क्रिशी प्रधान देश हम कहते हैं खाने का तेल कि आप देश बाहर से लाएगा बहुत समय की मांग है कि हमें आत्म निर्भर भारत को संकल्प को पूरा करना यह हम समका दाइत्व है उसमें दल आड़े नहीं आते हैं सुर्फ दिल चाहिए देश के लिए चाहिए हमें अब मैनिफेक्ट्रिंग सेक्टर बेर दुनिया में सर्वस्ट्रेश्ट बनने की दिशा में ही कदम रख रहे हो और मैंने एक बरलाल के लिए से का था जीरो डिफेक्ट जीरो एक्फेक्ट हमारे प्रोडक्ट में कोई डिफेक्ट नहों हमारी प्रक्रिया में परियाबरन पर कोई एफेक्ट नहों ऐसा जीरो डिफेक्ट जीरो एफेक्ट वाला हमें दुनिया के सामने हमारे डिजाइनर हमारी यहां निर्मान होरी डिजाइन्स हमारे सॉपफ़ेर हमारे अग्रिकल्चर प्रोडक्स हमारे हस्त सिल्प हर छेत्र में अब हमें वैश्विक माप दंडों को पार करने के इरादे से ही चलना चाहिए तब जाकर के विश्व के अंदर हम अपना जंडा फैरा सकते हैं कि मेरे गाउं में मेरा सबसे अच्छा हमाल हो इतनी बात नहीं चलेगी मेरे राज में मेरा सबसे अच्छा प्रोड़क नहीं चलेगा मेरे देश में मेरा सबसे अच्छा प्रोड़क नहीं चलेगा दुनिया म दुनिया के अंदर टॉप रैंकिंग में आएं अभी इसमें हमें पीछे नहीं रहना है हमारे सिक्षा जगत को नई नेशनल एजुकेशन पालिसी मिली है एक खुलापन है सर्व स्विकृत बड़ी है उसके सहारे हम हमें चल्ण पना है और दुनिया के इस टॉप पहुंस उन प्राप्त तो अभी करके रहना है यह हमारा संकल पहुंस है